सब्सक्राइब करें दंगल टीवी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारे लेटिस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए अच्छा बेटा हम क्या कह रहे थे कि साधी का सारा खर्चा तो वो लोग उठा रहे हैं तो हमारा कहना यह था कि सबस्क्राइब का खर्चा हम लोग उठा लेते हैं अब बिल्कु ठीक है रहे हैं बापा हम भी ऐसा ही सोच रहे थे रहे हैं रिसेप्शन न एक तम शादी के जैसा होना चाहिए एक तम फर्सक्लास हमने तो कुछ सोच भी रखा है जैसे जैसे कि हमने सुचा है कि महमानों को रिटन गिफ्टिंग स्वागत के लिए एवन बेटा रखे और बुफे में न उठ अलग से आइटम रखे ताकि श्रिष्टी के पापा को भी लगेगा कि हमने उनके बराबर का रियूमें किया सार्थक तुम जो इतना उंचा-उंचा सोच रहे हो ना यह ऐसा ना हो कि वो साधी के वेवस्ता ऐसी करें जैसा वो हम सब को समझते हैं एक तम थर्ड क्लास इदी कैसी बाते करती हैं वो लोग ऐसा क्यों करेंगे पेटा यह जो तुमने सब बताया है इसमें कुछ ज्यादा खर्च नहीं होगा पापा खर्चा तो होगा लेकिन इससे हमारी सोच के बारे में लोगों को पता चलेगा ना और दूसरी बात कि शादी तो एक ही बार होती है ना तो इस दिखावे से बेटा क्या बदलेता अब वो क्या कहा तुमने रिटन गिप्ट अब यह किस चिलिया का नाम है हमें तो इतना समय हो गया इस कॉलोनी में हमें तो किसी नहीं दिया यह किसी नहीं दिया क्योंकि यहां के लोगों की सोच छोटी है और इसलिए जल्दी ही हम इस कॉलोनी का हिस्सा नहीं रहने वाले पेटा इसी कालोनी में पले बढ़े हो और इसी से भाग रहे है क्योंकि हमें पता चल गया है कि यहां के लोगों की सोच और हमारे सपनों में जम तुम्हारे इनी जुनूनी सत्नों से, हमें बहुत डर लगता है बेटा और पापा हमें डर लगता है चोटी सोच से क्योंकि हमारे सपने बहुत बड़े और हम उन्हें पूरा करना चाते हैं किसी भी केमत पर और छोटी सोच हमें ऐसा करने नहीं देखी, इसलिए उससे दूर भागते हैं अच्छा बेटा, ठीक है, इस बारे में हमें कोई बहस नहीं करनी, ओके? अच्छा ये बताओ, करना क्या है? क्योंके काम बहुत सारा बचा है, और सामे बिल्कुल नहीं बचा है अच्छा, तो सुनिए चबरन मैनक कर रहे हो तुम लोग, पर कुछ होने नहीं वाला, क्योंकि हम साधी का लटू बटने ही नहीं देंगे यह महंदी कर साजावाज, बहुत च्छा क्या यह लोग, है ना, राशी? जी माजी नवस्ते, नवस्ते खुष्राइब भाएब भुष्राइब भुष्राइब खुष्राइब इठाइब पहनजी इस रिष्टे बीदिया नजाने आरे, कभा हूँ आएगी? जी बस आ रहे है वैसे इस महेंदी का रसम शुरुवात तौन करेगा शुरॉआत तो अंटी जी बड़ों से होगी लेकिन अच्छे से महेंदी लगाने के लिए हमने कानपूर की तौप फ्लास महेंदी वाली बुलाई है अरे बाँ काहे? मारा कहने का मतलब है आप लोग मेंसे किसी को नहीं आती महेंदी लगाना अरे हमें कहो देते हम ऐसी महेंदी लगाते कि सब लोग बस देखते रह जाते हाँ इस सब तो आजकल के चोचले है बिटिया इसलिए हमने महेंदी वाली बुला लिया है ऐसे तो स्रिष्टी के बड़ी नदो चाहो तो आशिरवात के रूप पे तुम्हें महेंदी लगा दो तादी अम्मा इतनी बड़ी ताप की महेंदी वाली बुलाए हैं तो बसूल भी कर लो कि अईसे हम तो शगुन कर ही देंगे हैं अरे गुप्ता जी भावेजी आगे आई आई ये वनौर जी कहा रहे हैं अमस्ते हैं जी आप लोग बैठे ना महंदी की रसम बस शुरू करने वाले है अंडे निकली है तुमरी एक नंबर लाट रहे हैं खाला तुम अपने प्यार को हासिल कर हें लिए ये लैला मजनी है न तुमसे प्यार की तिरेनिंग लेनी चाहिए थी खाम खाम मर मर आगाए लीजी आगी सिष्टी लीजी आग तुमसे खाम मर म मझने खाम मर आगाए खाम मर म म कपने लिए येला निझाल यह तो ओ ड्रेस नहीं है जो हम 60 बिठिया के लिए भीचवाए हमरी ड्रेस काहे नहीं पाहनी इसने हमरा आधा काम तो हुई गवा अब बस आधा बच्चा है अधीरा हम रस्प शुरू करें जी ममी जी काल्यानी जब तुम वो डिरस दी थी स्रिस्टी बिठिया को तो तुम उको बताई थी ना आज महंदी के दिन उसको यही ड्रेस पाहना ममी काहे नहीं कहेंगे कहा था हमने इसास का मान बढ़ता है इससे फिर काहे नहीं पैने अब ही लो आपने दिया हुआ कपड़ा पुल्वा को दे दी मारानी इलियो कोई गवा हमरा काम पूरा अब थोड़ा आग में खी भी डाल देते हैं और लाओ बड़े घर की बहु रे आईसे ही सम्मान देगी रे आपने दिया हुआ कपड़ा कामवाली को दे दी सास के मान भावनाओं की तो उनों कदरी नहीं है यह लड़की को जी भाबी जी आईए ना रसम शुरू करते हैं कौन और रसम बसम नहीं होगी आपकी लड़की नहीं हमाई एजासम और हमाई सम्मान को पहले ही लिपादिया अजिसको जो करना है सो कर ले अम्मी अम्म यह क्या हुआ इसे गुस्ता हो के क्यों चलीगी हम नहीं जानते सार्थक, ज्या हुआ बेटा? अमसे कोछ गलती हो गई क्या? क्या हुआ बिट्वा? इसमारी अम्मा कही गुस्सा करके निकल दे? आप, आपलोग चिंता मत कीजिए तुम्मोंने लेकर आते अप अम्मी इसार्थक कही अम्रा खेलना भिकाड़ दे हम जाकर देखते हैं हम आते हैं अचैने का समझती है इस लड़की अपने आफको की धखड़ी सी लड़की और अहंकार देख़। कि अपने बड़ों के मान समान को इस तरह से ठेस लगाई जाए अरे भई क्या हुआ क्यों इतने गुस्से में हो का करेंगे आप चांद के आपने बहूरिया पसंद कर ली और विट्वा पहले से ही उ लड़की के आगे पीछ लट्टू के तरह घूम रहा है हमरी तो हिंग ने ठीजान है थे अरे अरे अब बताओ गी बहुत ही पैसे उठकर क्या है अरे तुम हमरी बात मानोंगे का हमरी आज तक मानी है यह पर आप बताओ गेने तो कैसे मानेंगे अरे बता भी ते debating और कौन सा मानने वाले हो तुम हमरी बार और हाँ, एक बात, उमने बहुत ही सही कही थे, तुम्री सिष्टी बहुत है समझदार है, अत्ती अकलमंद है, कि सारी पिराजरी के सामरे, हमरे इजद की छिछिया लएदर तर्दी, और किसी को बता भी नहीं चला, बहुत है, पर हुआ क्या है, बताओ तु सही, हुआ ही है, कि तुम ही उस टिष्ठी को अपने बाद के पत प्रतिष्ठा और पाइसे का भूते आखकार है, अरे हम लोगन को बहुते छोटा समझती है, हम छोटे लोगन की बाद, उसके लिए कौनो माइने नहीं रखती, और हम आप से पूछते है, अगर हम लोग अतने ही छ तो उन लड़की का है हमरे बिटवा को गले में घंटी की तरह लड़का है, हूरे साहर में घूंती भी रही है, अम्मी, आप शान्तो हो जाओ, तेखो इसमें छोटे बड़े की बात कहां आ गई, अब तो रिष्टा भी तैह हो गया, ये खेवल प्यार की बात है, और प्या जो ही करना है ना, सो कर ले, हमरी खोपड ये खराफ करने की को रखोसिस ना करना, अरे भारती, अपनी बातों को जलेवी की तरह गोल गोल क्यों गुमा रही हो, हमरी बाते आपको गोल गोल जलेवी की तरह लाग रही है ना, तो ठीक है, सुन लिजे, सीधा सीधा का देते ह अरे हमने जो कड़ा उस स्रिष्टी के लिए खरीदा था उके पहलने के लिए उनहीं पानी जानते है का किया उस ते अपनी नोकरामी को पहारा दी तुमरी स्रिष्टी ने हूँ अब अपता है है कुछ बोलने के लिए आप लोगन के पास और अत्नी बेज़ती के बाद हम कौन सा मूल लेकर उन सब के सामने जाये बताएए हरे मा है हम चार्थक ममता में इस रिष्टे को हमने स्विकार कर लिया था लेकिन इसका मतलग यह बिलकुन नहीं है जो कल की लड़की हमरे आत्म सम्मान हो थेज पहुचा है मम्मी देखे कोई गलत फेमी हुई है हम स्रिष्टी को अच्छे से जानते हुआ ऐसा कभी नहीं कर सकते कौनों गलत फेमी नहीं हुई है सार्थक सार्थक आज जो हुआ है नहीं बहुते गलत हुआ है और आज ही हरकत करके तुम रिस्रिष्टी नहीं जता दिया कि वो अपने ससुराल को कतना छोटा समझती है और आप लोग आप दोनों कान खोल के सुन देजिए जिस लड़की का सोच अतना छोटा है उस लड़की को हम अपनी पहूर कताई स्विकार नहीं करेंगे पाबी जी ऐसा बिलकुल नहीं है अब आया असली मजा रिस्ता पहला कदम रखते तम तोड़ दे काम खत्तम अमारी स्रिष्ठी इसे के बेबारे में कभी गलत नहीं सोच सकती अरे उस सार थक तुम लोग अपनी मा को बेवकूप समझते हो ना अतने बेवकूप नहीं है जितना तुम लोग समझते हो और एक बाद कान ठोल के सुन लोग जिसको ही सादी में जोरी तरिवाज करना है कर ले हमको रख्ती भर का जूनाई करना बस अम्मी बसार थक आज हम किसी की एको बात नहीं सुनेगी और अगर किसी ने जित की तो हम अनचल त्याग देंगे आप लोग चिंता मत कीजिए पापा, आपके आड़ रिखेगा हम अभी आते यही हरकत होते हैं छोटी लोगों की बात बात पर ऐसे टुनकते हैं जैसे कहीं के राजा महराजा अच्छा खासा मेहंदी का फांक्शन शुरू होने वाला था भगवान जाने उनसे बात पर स्रिष्टी के सास मूँ फुला के बैठते जास्थर, बिट्वा पता चला काहम हाथ ते गुस्सा हुए गई यह तो शादी ब्याग का माहोल है ना, ऐसा होता रहता है आप लोग चिंता मत कीजिए दादी, मैं स्रिष्टी से दो मिनिट बात करने है हाँ, जा बिट्टा, जा अपन से खिचडी पकाने वाला ही लड़का तुम इधर शांद रहोगी तुम सार्था की मम्मी है वो, समाल लेगा, सबर करो थोगा स्रिष्टी, तुमने कोई ड्रेस फुल्वा को दीधी क्या? हाँ, वो दीधी ने आमसे कहा था ना, उनको कपड़े देने के वाई दिये थे दीधी, आपने वो ड्रेस दीधी शिष्टी को, फुल्वा को देने के लिए हम ऐसा काही करें कि पर दिमाग खराब हो गया है कामरा हमने फुल्वा के लिए अलग कपड़े दिये थे और मम्मी जो सिस्टी के लिए लाई थी ना, वो अलग कपड़े थे अभी इमाहरानी फुल्वा को कौण सा थमाई और खुद कौण सा रखी हम नहीं जानते हम बता के गए थे उसे, अच्छे से पूछ लो, अगर हम जूट बोल रहे हैं ठीधी, हमने फुल्वा को वही पैकेट दिया जो आपने हमें उसे देने को कहा था हमें तो पता भी नहीं था कि कौन से पैकेट में कौन से कपड़े हैं कहना क्या चाहती हो तुम हम जान बूच कर जोड बोल रहे हैं का हमाएं मम्मी का दिल दुखाने का सौख नहीं है हमें हमेशा गलती खुद करती हो और सारा जो चीज है हमारी माथे पर डाल देती हो दीदी, चिल्दा क्यो रहे हो? सब तो खड़े हैं यहां पर वाँ भईया यह तो बहुत ही अच्छी बात है मम्मी की तरह हमें भी चुप करना चाते हो ताकि तुम्हाई जिंदगी पर और हमाए घर पर यह माहरानी राज कर सके और यह तो देवी मौता है ना इसे तो कौनों गलती हो ही नहीं सकती शायद पूजा वाली हरकत की तरह यह भी दीदी ने जानबूज कर किया है यह कौन सा तरीका है सार्थक शायद हमसे ही समझने में भूल हो गई हमने गलती से विवा को अपना वाला पैकट दे थिया I'm, I'm sorry अरे स्विष्टी बच्ची है अरे अगर उसे कोई गलती हो गई है तो माप कर दो उसे देखो आज बच्चों के लिए बहुत बड़ा दिल है कम से कम उनकी खुशी के बारे में तो सोचो हमाई सब का खयाल रखे हमाई हिच्चत का हमाई भावलाओं का किसी को कोनो खयाल नहीं किसी को कोनो कादर नहीं सर्दक इस अब माफी भावी का नाटा करने का कोनो ज़र्वत है है हम नहीं आ रहे मतलद नहीं आ रहे बस ठीक है मता ही है और उससे पहले एक बार हम दोनों की बात सुन तो लीचे उसके बाद आप जो भी फैसला करेंगी हम मान लेगे और । यह देख नहीं है सरीश्टी को महंगावाला अगल सुत्र कसंद आया था अर उसनने यह मंगल शुत्र खरीदा जानते है क्यों क्योंकि उससे पता था कि वो महेंगा वाला मंगल सूत्र खरीदने के हमारी हैसियत नहीं है। जो लड़की, इन सब चीजों में इतनी समझदारी दिखा सकती है। वो कपड़ों के लिए आपका अपमान करेगी। आप खुदी सूचे। महनेब, तृष्टी से गलती से गलती हो गई होगी। उसका आपका दिल दुखाने का कोई इरादा नहीं था। माफ कर दीचे उसे। झाल